अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, इस वीडियो में हम आपको मोहसिन अब्बास के दो ऐसे ड्रामा सीरियल के बारे में बताएंगे जिनको सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। तो आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि आप ये वीडियो अंत तक लाजमी देखिएगा। अगर आप Mohsin Abbas Haider के फैंस हैं तो ये वीडियो होने वाली है आपके लिए, क्योंकि Mohsin Abbas Haider ने इंडस्ट्री में अपनी मेहनत की वजह से नाम बनाया है और Mohsin Abbas Haider एक टैलेंटेड एक्टर हैं। Mohsin Abbas Haider ने एक लाइव शो में इंटरव्यू में ये कहा है कि उन्होंने दो तीन प्रोजेक्ट मिस कर दिए थे जो कि ब्लॉकबस्टर ड्रामा सीरियल थे। जिन दो ड्रामा सीरियल के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आप लोग भी हैरान रह जाएंगे कि ये प्रोजेक्ट पहले Mohsin Abbas Haider करने वाले थे। सबसे पहले जो हम टीवी का drama serial blockbuster drama serial था Parizaad, वो जा रहा था Mohsin Abbas Haider के पास। Mohsin Abbas Haider ने कहा था कि ये ड्रामा सीरियल जो Parizaad था इसकी स्क्रिप्ट उसके घर पे ही आई हुई थी, लेकिन कुछ डेट्स की वजह से और कुछ नसीब में नहीं था तो वो ड्रामा सीरियल Parizaad ना कर सके थे और फिर अहमद अली अकबर के पास ये प्रोजेक्ट चला गया। तो हुई ना हैरानी आप लोगों को ये सुन के। उसके बाद जो दूसरा ड्रामा सीरियल मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है जियो टीवी का ब्लॉकबस्टर ड्रामा सीरियल Khaani। तो जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, Khaani ड्रामा सीरियल भी पहले Mohsin Abbas Haider को ऑफ़र हुआ था, लेकिन कुछ इश्यूज़ की वजह से डेट का मसला था या फिर कोई और वजह होगी तो Mohsin Abbas Haider के नसीब में नहीं था और ये प्रोजेक्ट चला गया फ़िरोज़ ख़ान के पास, जिसकी वजह से फ़िरोज़ ख़ान रातों रात स्टार बन गए। तो हुई ना हैरानी ये सुनकर कि Mohsin Abbas Haider दो ब्लॉकबस्टर ड्रामा सीरियल करने वाले थे लेकिन नहीं किए, Parizaad और Khaani। बाकी कमेंट्स में मुझे आप बताएं क्या Mohsin Abbas Haider को ये ड्रामा सीरियल करने चाहिए थे या नहीं, या फिर नसीब की बात है तो इसलिए नहीं कर सके। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।